नमस्ते मित्रों, मेरा नाम कुणाल चंद्राकर। आज हम Ishwar ki Aur चैनल से जानेंगे महानवमी मतलब माता नवमी के तिथि में कौन सी देवी का पूजा होता है। तो इसको सिद्धिदात्री देवी बोलते हैं, जो कि सिद्धियों को देने वाली देवी है। तो ये महानवमी उसका व्रत कथा करने से प्राप्त होता है सभी सिद्धियाँ। तो इसके बारे में जानेंगे। कन्याओं के पूजन के बाद ही नौ दिनों के बाद व्रत खोला जाता है। माँ सिद्धिदात्री का पूजन करने के बाद ही नवरात्र समाप्त किया जाता है। शारदीय नवरात्रि में आने वाले नवमी को महानवमी भी कहा जाता है। नवमी नवरात्रि की नौवां दिन और दुर्गा पूजा का तीसरा यानी आखिरी दिन होता है। माँ दुर्गा के ये नौ दिन हिंदू धर्म में बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। इसके बाद दसवें दिन दशहरा, जिसे विजयदशमी भी कहा जाता है, एक बड़े पर्व के रूप में मनाया जाता है। अष्टमी की शाम से ही नवमी की तिथि लग जाती है। इस दिन नौ दिनों के उपवास और तप का आखिरी दिन होता है। कन्या पूजन करने और नवरात्रि का समापन किया जाता है। नवमी यानी दुर्गा नवमी के दिन कई लोग अपना व्रत पूर्ण करते हैं और अंत में छोटी कन्याओं का पूजन किया जाता है और उन्हें घर बुलाकर उन्हें भोजन करवाकर उनसे आशीर्वाद लिया जाता है। उनको देवियों में जो चढ़ता है वो सब दिया जाता है। पौराणिक मान्यता के अनुसार छोटी कन्याओं को देवी का रूप माना जाता है। कन्याओं के पूजन के बाद ही नौ दिनों के बाद व्रत खोला जाता है। माँ सिद्धिदात्री का पूजन करने के बाद ही नवरात्रि का समापन किया जाता है। शास्त्रों के अनुसार ऐसी मान्यता है कि माँ पार्वती ने महिषासुर नामक राक्षस को मारने के लिए दुर्गा का रूप लिया था। महिषासुर एक राक्षस था जिसे मुकाबला करने सभी देवताओं के लिए मुश्किल हो गया था, इसलिए आदि शक्ति ने दुर्गा का रूप धारण किया और महिषासुर से आठ दिनों तक युद्ध किया और नौवें दिन महिषासुर का वध कर दिया। उसके बाद से नवरात्रि का पूजन किया जाने लगा। नौवें दिन को महानवमी के दिन से जाना जाता है। इसके साथ ही सबसे पहले भगवान राम ने रावण के युद्ध करने से पहले नौ दिन माँ दुर्गा की पूजा की थी और उसके बाद लंका पर चढ़ाई करके दसवें दिन रावण का वध किया था। इसलिए नवरात्रि के अगले दिन विजयदशमी का पर्व मनाया जाता है। इस दिन को सत्य की असत्य पर जीत और धर्म की अधर्म पर जीत रूप मनाया जाता है।
इस सिद्धिदात्री में माँ की उपासना पूर्ण कर लेने के बाद भक्तों और साधकों को लौकिक पारलौकिक सभी प्रकार की कामनाओं की पूर्ति होती है। सिद्धिदात्री माँ के कृपा पात्र भक्त के भीतर कोई ऐसी कामना शेष बच बच बचती नहीं ही बचती ही नहीं है जिसे वह पूर्ण करना चाहे। सब वह सभी सांसारिक इच्छाओं, आवश्यकताओं और स्पृहाओं को से ऊपर उठकर मानसिक रूप से माँ भगवती के दिव्य लोकों के विचरण करते हुए उनकी कृपा रस पीयूष की निरंतर पान करता हुआ विषय विषय भोग शून्य हो जाता है। माँ भगवती का परम सानिध्य ही उसका सर्वस्व हो जाता है। इस परम पद को पाने के बाद उसे अन्य किसी भी वस्तु की आवश्यकता नहीं होती। माँ के चरणों का यह सानिध्य प्राप्त करने के लिए भक्त को निरंतर नियमनिष्ठ रहकर उनकी उपासना करने का नियम कहा गया है। ऐसा माना जाता है कि माँ भगवती का स्मरण, ध्यान, पूजन हमें इस संसार की असारता का बोध कराते हुए वास्तविक परम शांतिदायक अमृत पथ की ओर ले जाने वाला विश्वास किया जाता है कि इस आराधना से भक्त को अणिमा, लनिमा, लघिमा प्राप्त प्राक्यम महिमा, ईशिता, ईशित्वा, सर्वकाम वास्यता, धूश्रवण, पराक्रम प्रवेश, वाक सिद्धि, अमरत्व, भावना सिद्धि आदि समस्त सिद्धियाँ, नौ निधियाँ की प्राप्ति होती है। ऐसा कहा गया है कि यदि कोई इतना कठिन तप ना कर सके तो अपनी शक्ति अनुसार जप तप पूजा अर्चना कर माँ की कृपा को पात्र बन सकते हैं। माँ की आराधना के लिए इस श्लोक का प्रयोग होता है। माँ जगदम्बे की भक्ति पाने के लिए इसे कंठस्थ कर नवरात्रि में नवमी के दिन इसका जप करने का नियम है। तो ये था नवरात्रि के व्रत का नियम जो पाला जाता है, उसके अनुसार भजन भक्ति किया जाता है। सर्व सिद्धियों की दाता माँ सिद्धार्थ सिद्धिदात्री देवी दुर्गा के नौवें अंतिम स्वरूप है। तो इसकी पूजा अर्चना आप कैसे करेंगे? जैसे कि माँ को अपन को ध्यान करना है कि उनके चार हाथ हैं और जिसमें वह शंख, गदा, कमल का फूल तथा चक्र धारण करे रहती है। यह कमल पर विराजमान रहती है। इसके गले में सफ़ेद फूलों की माला तथा माथे पर तेज रहता है। इसका वाहन सिंह है।
देव पुराण में, ब्रह्म वैवर्त पुराण में देवी की शक्तियों और महिमाओं का बखान किया गया है। पुराणों के अनुसार देवी सिद्धिदात्री के पास अणिमा, महिमा प्राप्त प्राक्य, गरिमा, लघिमा, ईशिता और वंशिता यह आठ सिद्धियां हैं। देवी पुराणों के मुताबिक सिद्धिदात्री की उपासना करने के बाद ही शिव जी के सिद्धियों की प्राप्ति की थी। शिव जी की आधा शरीर नर और आधा शरीर नारी का है, इन्हीं की कृपा से प्राप्त हुआ है हुआ था। इसलिए शिव जी विश्व में अर्धनारीश्वर के नाम से प्रसिद्ध हुए थे। चैत्र महीने में हिंदू देवी दुर्गा की आराधना करते हैं। विक्रम संवत दो हज़ार चौहत्तर के पहले महीने चैत्र की शुरुआत मंगलवार से हुई। त्योहार के दौरान देवी के नौ रूपों का ध्यान करने से शांति और आनंद की प्राप्ति होती है। नौ दुर्गों में माँ सिद्धिदात्री अंतिम है। अन्य आठ दुर्गाओं की पूजा उपासना शास्त्रीय विधि विधान के अनुसार करते हुए भक्त दुर्गा पूजा और नौवें दिन की उपासना में प्रवृत्त होता है। इस सिद्धिदात्री माँ की उपासना पूर्ण कर लेने के बाद भक्तों और साधकों को लौकिक पारलौकिक सभी प्रकार की कामनाओं की पूर्ति होती है। सिद्धिदात्री माँ का कृपा पात्र भक्त सभी चीज़ों को प्राप्त करता है। तो इसलिए माँ की भक्ति करनी चाहिए और अष्टमी में यज्ञ होता है, रात्रि में, फिर उसके बाद माता नवमी का पूजा पाठ किया जाता है। तो या देवी सर्वभूतेषु भक्ति रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। ये है मंत्र। तो ये मंत्र तो बहुत ही सरल है, आप इसको याद करके आप इसको अपने जीवन में उतारिए और एक माला अवश्य कीजिए। बोलो माता रानी की जय, सिद्धिदात्री देवी की जय।